अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बड़े के गोश्त के देगी आलू कोफ्ते की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं घर के मसालों से। बहुत ही डिलीशियस बनते हैं, झटपट से आप इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर लेंगे। रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। कोफ्ते बनाने के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले 500 ग्राम कीमा ले लेना है, यानी आधा किलो। यहाँ पर मैंने बड़े का कीमा लिया है और कीमे को अच्छे से पहले वॉश कर लें, धोकर इसको छन्नी में डालकर रख दें अच्छे से निचोड़ कर, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। इसमें पानी रह गया तो कोफ्ते टूटने का डर रहता है। अब इसको साइड कर देना है। यहाँ पर हम इसका मसाला तैयार करेंगे, तो इसके लिए हमने एक मिक्सी जार लेना है और इसमें ऐड कर देना है 2 टेबल स्पून भुने चने और 1 टीस्पून नारियल पाउडर यानी गरी का बुरादा, 1 टीस्पून खसखस और इसको हमने फाइन पाउडर बना लेना है। तो देखिए पाउडर यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है, इसको साइड कर देंगे। और यहाँ पर लेना है हमें एक चॉपर। अगर आप इस चॉपर को बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसमें ऐड कर देना है हमें, देखिए यहाँ पर हमने हरा मसाला लिया है, 1 मुट्ठी हरे धनिया, 6 से 7 लहसुन की कलियाँ, 2 हरी मिर्च, 1 मीडियम साइज़ का हमने प्याज लिया है, इसको रफली चॉप कर लिया है। तो ये सभी मसाला चला जाएगा इसमें। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो ये प्रोसेस आप मिक्सी जार में भी कर सकते हैं। और अब यहाँ पर लेना है हमें, देखिए एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, इसको हमने गोल्डन फ्राई कर लिया था और ये ऐड कर देना है और इसको हमने फाइन चॉप कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए सभी मसाले को हमने यहाँ पर फाइन चॉप कर लिया है। तो अब इसमें ऐड कर देना है हमें कीमा और कीमा ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब इसमें ऐड करना है हमें कुछ पाउडर मसाले, तो इसके लिए आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर और आधा टीस्पून नमक। तो ये सभी चीज़ें चली जाएंगी। और अब इसमें जाएगा हमने जो चने का पाउडर बनाकर रखा हुआ था, भुने चने का, वो ऐड कर देना है और इसको हमने कवर कर कर फाइन पीस लेना है। तो देखिए कीमा यहाँ पर एकदम बारीक सा पिस चुका है, इस तरह से एकदम फाइन सा पीसा है, जिससे कि कोफ्ते बिल्कुल भी ना टूटें। अब इसके हमने कोफ्ते तैयार करने हैं, तो इसके लिए हमने एक बोल में पानी लेना है, हाथों को गीला करना है और एक पोर्शन लेना है कीमे का। जितने भी आप बड़े या छोटे जैसे भी कोफ्ते बनाना चाहें उतने बना सकते हैं। तो इसको एक हाथों से दबाकर एक बॉल का शेप दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए kofta रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम सभी कोफ्ते बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कोफ्ते बनकर यहाँ पर रेडी हो चुके हैं, तो बस इसको साइड कर देंगे। और यहाँ पर लेना है देखिए हमें एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसका हमने पेस्ट बना लेना है मिक्सी जार में डालकर। और अब लेना है हमें यहाँ पर एक बेसिल, इसमें ऐड कर देना है 100 ग्राम मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। जो भी ऑयल आप खाना पसंद करते हैं वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है। अब इसको हमने एकदम धुआंधार गर्म कर लेना है और देखिए उसके बाद फिर इसको थोड़ा सा ठंडा होने देना है, फ्लेम को स्लो कर देना है ताकि ऑयल थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अगर बहुत गर्म ऑयल में डालेंगे तो मसाले जल जाएंगे। उसके बाद इसमें एक तेज़पत्ता ऐड कर देना है, थोड़ा सा इसको हमने क्रैकल होने देना है ताकि अच्छा सा फ्लेवर आया जाए ऑयल के अंदर।
और अब इसमें हमने प्याज का पेस्ट ऐड कर देना है। जो बड़े साइज़ का प्याज लिया था उसको पेस्ट बनाया था वो ऐड कर देना है। इसी के साथ ही यहाँ पर एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है और अच्छे से इसको हमें भून लेना है जब तक कि अदरक लहसुन और प्याज का रॉ फ्लेवर निकल ना जाए। अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमें ऐड करना है कुछ पाउडर मसाले। ये देखिए अच्छे से भुन चुका है अदरक लहसुन और प्याज। तो यहाँ पर मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, तीन टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून नमक ये ऐड किया है। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है और अब इसमें ऐड कर देना है हमें दही। तो यहाँ पर मैंने 50 ग्राम यानी 50 ग्राम दही लिया है फेंट कर। दही के साथ मसाले को हमें भून लेना है। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल कोफ्ते की रेसिपी चाहिए या फिर कबाब की रेसिपी चाहिए, सीख कबाब, शामी कबाब, तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर दही के साथ मसाला भुन चुका है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आधा कप पानी ऐड करूँगी और मसाले को एक बार फिर से हमें भून लेना है। तो यहाँ पर हम मसाले को पूरी तरह से नहीं भूनेंगे, जब थोड़ा थोड़ा इस तरह से भुन जाए, ये देखिए हल्की सी ग्रेवी गाढ़ी हो जाए, तभी इसमें हमने कोफ्ते ऐड करना है, क्योंकि हमने मसालों के साथ कोफ्तों को भी भूनना है। तो मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा और कोफ्ते भी अच्छे से भुन जाएंगे। तो यहाँ पर आप चाहें कोफ्तों को फ्राई कर कर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बिना फ्राई किए हुए कोफ्तों को बना रही हूँ। तो देखिए सभी कोफ्ते हमने मसाले में लगा दिए हैं। अब इसको कवर कर देना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने छः से सात मिनट इसको पकाना है। फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिएगा, वरना कोफ्ते जल जाएंगे अगर हाई फ्लेम पर रखेंगे तो। देखिए सात मिनट हो चुके हैं, तो इनको खोल कर देख लिया है। अब इसको थोड़ा सा हिला देंगे इस तरह से, चम्मच से नहीं हिलाएंगे जिससे कि कोफ्ते टूट जाएं, तो इस तरह से नहीं टूटेंगे। अब इसको हिलाने के बाद ये देखिए इस तरह से अच्छे से कोट कर दिया है मसालों में। हमने इसको एक बार से दो से तीन मिनट फिर से हमने लो फ्लेम पर इसको रख दिया है ताकि मसाले के साथ कोफ्ते अच्छे से भुन जाएं। तो यहाँ पर देखिए कोफ्तों को फिर से हिलाएंगे और मसाले के साथ अच्छे से भुन गए हैं। मसाला भी अच्छे से भुन जाना चाहिए, कोफ्ते भी मसाले के साथ अच्छे से भुन जाने चाहिए, तभी इसमें हमने ऐड कर देना है आलू। तो यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज़ के आलू लिए थे, इसको छील कर कट कर लिया है। आप अपनी पसंद के जैसे भी शेप में आलू कट करना चाहें, छोटे बड़े वो कट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ के रखे हैं, आप छोटे चाहें तो छोटे भी रख सकते हैं। तो इसमें आलू ऐड कर देना है और आलूओं को थोड़ा सा गलने के लिए हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे अभी, ताकि आलू गल जाएँ नाइन्टी परसेंट तक। और ग्रेवी के लिए हम बाद में इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पहले हमने आलू गलने के लिए रखा है, एक कप पानी इसमें ऐड किया है। अब इसको कवर कर देना है और लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको पकने के लिए छोड़ देना है ताकि आलू नाइन्टी परसेंट तक कुक हो जाएं। अब इसको खोल कर देख लेते हैं।
और बीच बीच में आप इसको स्टर करते रहिए ताकि कोफ्ते जले ना। अब यहाँ पर देखिए कोफ्ते आलू 90 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। अब अच्छे से भून लेना है, बहुत अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए आलू मसाला कोफ्ते अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें ऐड कर देना है ग्रेवी के लिए पानी। यहाँ पर मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। आप जितनी ग्रेवी रखना चाहें उतना इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। पतली चाहें तो ज़्यादा पानी ऐड कीजिए, अगर थोड़ी सी गाढ़ी ग्रेवी चाहें तो कम पानी ऐड कीजिए। मैंने यहाँ पर मीडियम रखी है तो एक कप पानी ऐड किया है। टू फोर्टी एम एल का कप था। तो ये देखिए इस तरह से अब इसको हमने कवर कर देना है। आलू टेन परसेंट तक और कुक हो जाए। लो टू मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए फिर से हम छोड़ देंगे पकने के लिए। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो चुके हैं, खोल कर देख लेते हैं। अब यहाँ पर हमने इनको चेक कर लेना है। ये देखिए फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। आलू प्रॉपर तरीके से गल चुके हैं। बस ये कोफ्ते बनकर रेडी हो चुके हैं। इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर और एक मुट्ठी कट किया हुआ हरे धनिया और थोड़ा सा मिक्स कर देना है। और बस ये सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। तो यहाँ पर हम इसको देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगी किस तरह से हमने थोड़ी देर इसको इस, इसी तरह से बंद कर कर रख दिए थे, कवर कर कर। बस ये कोफ्ते रेडी हैं। तो चलिए झटपट से इसको हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी नहीं टूटे हैं। तो यहाँ पर सर्व करते हैं। ये देखिए एक एक kofta यहाँ पर साबुत बना है और अगर आप ये मेथड फॉलो कर कर कोफ्ते बनाएंगे तो आपके कोफ्ते भी परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाना चाहूँगी, बहुत सॉफ्ट बनते हैं इस तरह से, क्योंकि हम इसमें फ्राई किए हुए प्याज ऐड किए हैं जिससे कि कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बनते हैं अंदर से। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।